राधी राधी दोस्तों जैस्त्री कृष्णा आप सभी का मेरी चैनल नैंसी शुबम ओफिशियल में बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में आप जानेंगी लड्डु गोपाल जी की छटी पूजा कैसे करें सनातन परंपरा में किसी भी बच्चे के जन्म लेनी की छटे दिन साम या फिर रात को एक बिसेस पूजा करने का विदिविधान है जिसे छटी पूजा कहते हैं जन्मास्टिमी के बाद आज छटे दिन भगवान स्री कृष्ण की छटी से जुड़ा पावन पर्व मनाया जाता है जन्मास्टिमी के पावन पर्व की तरहा काना की छटी पूजा का ये पावन पर्व भी बड़े उल्लास के साथ मनाया जाता है छटी पूजा में नवजात सिसु के लिए मंगल की कामना की जाती है ऐसे में भगवान स्री कृष्णी की पूजा में मंगल गीत गाने और उन्हें तमाम तरह का भूग चड़ाने का विधान है सनातर परंपरा के अनुसार किसी भी बच्चे के जन्म लेने के बाद छटे दिन जिस तरह उसे नए कपड़े पहनाई जाते हैं और उसका नाम करण किया जाता है बिल्कुल बैसे ही काना की छटी वाले दिन उन्हें बिधी बिधान से इश्नान कराने के बाद पीले रंग के नए बस्तर पहनाई जाते हैं और लोग अपनी आस्था के अनुसार उनका नाम करण जैसे काना, कनईया, लड्डु गोपाल, मुरली मनोहर आदी नाम रखते है कैसे करें भगवान कृष्ण की छटी पूजा? चंदन या केशर का तिलक अवश्य लगाएं और पीले पुस्प फल आदी जड़ा कर धूप बत्ती और दीपक दिखाएं काना की भोग में माखन मिस्री के साथ तुलसी दल जरूर चड़ाएं पूजा के बाद आप भगवान स्री कृष्ण को उसी नाम से बुलाएं जो आपको बहुत ज़्यादा प्रिय हो और पूरे साल उसी नाम को संभोधित करते हुए उनकी पूजा करें अंत में छटी पूजा का प्रशाद सब को वाटें प्रशाद में बहुत से लोगों क्या सब जी पूड़ी बनती है और बहुत से लोगों क्या कड़ी चावल बनते हैं जिसकी यहां जैसा होता हो, उसे सापसे वप्रशाद बनाएं, भगवान जी को जणाएं और खुद भी ग्रहेंट करें। आईए दोस्तों आप जानते हैं कृष्णी छटी का महत्त क्या है। भगवान स्री कृष्णी के छटी मनाने के पीछे एक कहानी प्रचलत है। ये तो आप सभी को पता होगा कि माता देव की द्वारा कृष्णी को जनम दिये जाने के बाद उनके पिता बासु देव जी उने बारिस के वीच टोकरी में रखकर गोकुल में नंद वावा के घर छोड़ आए थे। लेकिन कंस को जब पता चला कि उसका अंत करने वाले आटवे भांजी का जनम हो गया है और वे गोकुल में है तो उसने राच्छ सी पूतना को कृष्ण को मारने का आदेश दिया और कहा कि मतुरावा गोकुल के आसपास रहने वाले उन सभी बच्चों का अंत करदू जिनक काफी डर गई और अपने लल्ला को राच्छ सी पूतना से बचाने के बारे में सोचने लगी इसी के चलते उन्हें काना की छटी मनाना याद ही नहीं रहा जब काना एक साल के हुए तो माय शोदा ने गोकुल बासियों को उनके जनम दिन का नियोता दिया लेकिन गोकुल की महिलाएं केहने लगी कि अब तक कृष्ण की छटी नहीं पूजी गई है तो उसका जनम दिन कैसे मनाया जाएगा इसके बाद बुजरगो और ब्रहमडों ने उन्हें ये सला दी कि कृष्ण के जनम दिन से एक दिन पहले उनके छटी पूजी जाए सभी की सलामान कर्मा ये शुदाने काना के जनम दिन से एक दिन पहले उनकी छटी मनाई थी। ऐसे में गोकुल में जनमास्टिमी के एक दिन पहले ही कृष्ण भगवान की छटी मनाई जाती है। जबकि अन्य जगाव पर जनमास्टिमी के छे दिन बाद छटी मनाते हैं। बासरी बजाते हुए का चित्र था। कुम्बंदास हमेशा उसकी ही पूजा में लीन रहते थे। वो प्रभु को छोड़ कर कभी कहीं भी नहीं जाते थे। एक वार कुम्बंदास के लिए ब्रंदावन से भागवत कथा का बुलाबा आया। पहले तो कुम्बंदास नी उस भागवत कथा में जाने से इनकार कर दिया। परन्तु सभी के आग्रह करने पर वे जाने के लिए तैयार हो गए दोस्तों। उन्होंने सोचा कि पहले बे भगवान स्री कृष्ण की पूजा करेंगी और इसके बाद ही बे भागवत कथा करने जाएंगी। इस तरह से उनका ब्रंदावन के लिए निकल पड़े। ब्रंदावन से भागवत करके जब कुम्बंदास घर लोटा तो उसने बेटे से प्रशाद के बारे में पूछा। रगुनंदा ने अपने पिता से कहा कि ठाकुर जिने सारा भोजन खा लिया है। कुम्बंदास ने सोचा कि अभी रगुनंदा नादान है। उसने सारा प्रशाद खा लिया होगा। और डाट की बज़े से जूट बोल रहा है मुझसे। अब रोज कुम्बंदास भागवर कथा के रिए जाते और जब बेगर वापस आते तो देखते सारा प्रशाद खतम हो जाता। कुम्बंदास को लगा कि अब उनका पुत्र कुछ जादा ही जूट बोलने लगा है मुझसे। कुम्बंदास ने एक दिन लड्डू बना कर थाली में रख दिये और दूर छिपकर देखने लगे। रगुनंदन ने उस दिन भी रोज की ही भाती ठाकुर जी को आवाज कि इसमें कुम्बंदास की बेटे के सामने आ गई। रगुनंदन ने ठाकुर जी से खाना खाने के लिए कहा जिसके बाद ठाकुर जी लड्डू खाने लगे। कुम्बंदास जो दूर खड़ा इस घटना को देख रहा था पैतुरंत ही आकर ठाकुर जी के चरणों में गि कि जाने लगी कहते हैं किष्ण भगवान की छटी के दिन जो इस कथा का पाट करता है या फिर इस कथा को सुनता है उससे का नयाजी बहुत प्रशन होते हैं और शुर्धालों की सरीवानों का अमनाएं पूर्ण हो जाती है इसके साथ ही कथा यहीं पर समाप्त होती है दोस्त यदि आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बूले और कॉमेंट बॉक्स में मुझे राधे राधे जरूर लिखेगा हो सके तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों म शेर करें ताकि और सभी लोग भी इस कथा का आनंद उठा पाएं दोस्तों जै श्री कृष्णा